दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए गैजिट्स वाला चैनल को और बेल आइकन को दबाईए टेक सिमेटेट लेटेस वीडियोस सब्सक्राइब साउमी वालोंने चाइना के अंदर लॉंच कर दिया हैं साउमी MI5X या MI-A1 का सक्षेसर साउमी MI6X या MI-A2 बहुत अच्छा स्पिसिफिकेशन के साथ आ रहा है बहुत अच्छा एग्रिसिव प्राइज के साथ और बहुत अच्छा क्यामरा के साथ आ रहा है इसका price भी बहुत ही aggressive है और ये phone आ रहा है तीन variance पर एक 4 GB और 64 GB जिसका price China E1 के हिसाब से होना चाहिए 17,000 दूसरा variance 6 GB और 64 GB जो China E1 के हिसाब से price है 19,000 और तिसरा जो last variance है 6 GB और 118 GB का जिसका price China E1 के हिसाब से होना चाहिए 21,000 बै मैं यहाँ पर base variant का बात कर रहा हूँ यानि 4 GB और 64 GB का जिसका price लगबग 17,000 है बै प्राइस बहुत ही aggressive रखा गया है कुछ मेने पहले इंडिया में साउंड वालों ने launch किया था Redmi Note 4 का successor Redmi Note 5 Pro इसका price भी बहुत है aggressive था जानते हो कितना demand है इस phone का क्यूंकि this phone का price, specifications और camera बहुत ही जबरदस्त है भाई दुबिदा अब हो रहा है भाई कौन सा phone लेना चाहिए या हमें रुकना चाहिए Xiaomi का MI6X या MI A2 के लिए या हमें लेना चाहिए Redmi Note 5 Pro आज इस वीडियो में मैं Redmi Note 5 Pro और Xiaomi का MI6X या MI A2 का side by side comparison करूंगा specifications की, camera की, display की, battery की, processor की और उसी के साथ price की उन्हों phone में कौन सा phone आपको लेना चाहिए और कौन सा phone value for money है भाई सारी चीज़ा देखने के लिए मेरे साथ जुर रही है, मेरा वीडियो देखते रही है by the way, मेरा नाम है सुमन और आप देख रहे हो gadgets वाला तो चोलून, सभाई मिले बुली, शुरू कोडी आप जानते हो, सावी का हर एक phone, हर एक budgets के अंदर आता है और इसका price बहुत ही aggressive होता है, जितना aggressive होता है इसका specifications और camera भाई, MIA1 पिछले साल 2017 पर सावी वालों ने launch कर दिया था बहुत ही अच्छा phone है, और यह पहला phone था जो Android 1 platform के उपर आया था आप जानते हो, Android 1 platform के उपर अगरा कोई भी phone खरीटते हो इसका जो सुविदा है, वो है आपको update बहुत जल्द मिल जाएगा और यहाँ पर मुझे MIA1 पर Android Oreo 8.1 का update मिल गया है पर अभी भी सावी का कोई भी phone में update नहीं आया है 8.1 का चाहिए हो वो Redmi Note 5 Pro हो, या Redmi Note 4 या कोई भी phone और MIA1 पर या जो Android platform पर चलता है जो phone उसमें आपको security patches up to date मिल जाएगा तो भाई MIA1 तो बहुत ही अच्छा phone था पिछले साल का और 2018 का बहुत ही value for money वाला phone और बहुत ही budget के अंदर phone है Redmi Note 5 Pro MIA2 value for money वाला phone होगा देखिए चले comparison करते हैं डिस्प्ले के साथ भाई Redmi Note 5 Pro में आपको मिलता है 5.99 इंच की डिस्प्ले आपको साउमी का MI6X में भी आपको मिलता है 5.99 इंच का डिस्प्ले दोनो ही phone में आपको full view डिस्प्ले मिल जाएगा full HD plus डिस्प्ले मिल जाएगा और 18.9 aspect ratio वाला डिस्प्ले मिल जाएगा दोनो ही phone में आपको gorilla glass का protection मिल जाएगा पर difference का है difference A की जागा में है देखिए Redmi Note 5 Pro में आपको उपर और नीचे bezels उतना जादा नहीं मिल रहा है पर MI A2 या साउमी का MI6X में आपको MI A1 की तरह ही आपको bezels उपर और नीचे में दिखने को मिल जाएगा जो काफी सारी users के लिए हेलेक हो सकता है चलिए बात करते हैं प्रोसेसर की प्रोसेसर में बहुत ज़दा इंप्रूब्मेंट के आ गया है जैसे कि इंप्रूब्मेंट के आ गया था पिछले बार का Redmi Note 4 से Redmi Note 5 Pro में Redmi Note 5 Pro में आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon की Octa Core Base 1.8 GHz पर चलने वाला Snapdragon 636 का प्रोसेसर प्रोसेसर लेटेस्ट है प्रोसेसर लेटेस्ट है प्रोसेसर फोन था जो आपको Qualcomm Snapdragon 636 प्रोसेसर मुआयना क्या था इस प्राइस रेंच पे बही ये 14 फिंफेट नैनो मीटर टेकनोलोजी पर बनाया गया है आपको यहाँ पे चार चार करके दो कोर्स मिल जाएगा आपको Adreno का 509 का GPU भी मिल जाएगा गेमिंग परफॉमेंस विश्वास कीजिए मेरा बहुत है अच्छा है हीटिंग इस वेगा पे नहीं है और गेमिंग पर मुझे मज़ा बहुत आता है क्योंकि यह फोन मैं करीब करीब दो मैने तिन मैने से यूज़ कर रहा हूँ नजर डलते हैं सावमी का MI6X या MI82 के प्रोजेसर की तरब बहुत ही लेटेस्ट है बहुत ही पावरफुल है यहाँ पे आपको Qualcomm Step Dragon का 660 प्रोजेसर मिलता है जो काईरो बेस्ट है और यह 2.2 GHz पर चलता है 14 FinFit Nanometer Technology पर यह बनाया गया है यहाँ पे आपको Charger करके 2 course मिल जाएगा जो 4 course है वो 2.2 GHz पर चलता है काईरो का 260 और जो next 4 course है वो 1.8 GHz पर चलता है जो है काईरो का 260 यहाँ पे आपको Adreno का 512 का GPU मिल जाएगा पास्वारा का GPU भी मिल जाएगा क्लिए आप बात करते हैं RAM और रॉम की Redmi Note 5 Pro आया था 2 variants पर एक 4 GB और 64 GB के साथ और दूसरा 6 GB और 64 GB के साथ मैं 6 GB और 64 GB का बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो value for money नहीं है यह वाला जो मैं यूस कर रहा हूँ यह 4 GB और 64 GB वाला है जिसका price 14,000 आता है यह value for money है जो Redmi Note 5 Pro में RAM यूस क्या गया था वो था LPDDR4X 2-Channel वाला RAM और सेम RAM आपको Mi A2 या Xiaomi का Mi 6X में भी देखने को मिल जाएगा यानि LPDDR4X 2-Channel वाला RAM इससे क्या होता है इससे speed बहुत अच्छे से increase होता है आपको lag नहीं देखने को मिलता है जो Xiaomi का Mi 6X या Mi A2 आया है यह आपको 3 variants पे मिल जाएगा एक 4 GB, 64 GB दूसरा 6 GB, 64 GB और तिसरा 6 GB, 128 GB दोनों ही phone में आपको hybrid SIM slot मिल जाएगा तो ही phone में आपको dedicated microSD card slot नहीं मिलेगा चलिए अब बात करते हैं camera की तरब camera आजकल सभी users चाता है अपको फोन में बहुत तगरा एक camera हो दोनों ही phone में बहुत ही अच्छा दो camera का जुगलबंदी दिया गया है Redmi Note 5 Pro आप जानते हो बहुत ही अच्छा एक camera वाला phone है हाँ मैं यह admit करता हूँ AMI A1 की तरह आपको यहाँ पे उतना अच्छा portrait mode नहीं मिलता है क्योंकि यहाँ पे telephoto lens यूज किया गया था Redmi Note 5 Pro में आपको जो primary camera मिलता है वो 12 megapixel का और यहाँ पे यूज किया गया है Sony का IMX 486 का sensor यहाँ पे आपको aperture मिलता है Ape 2.2 का और यहाँ पे यूज किया गया है 1.25 micron का pixel लो लाइट में उतना अच्छा camera performance यह नहीं देता है दूसरा camera है dip sensor के साथ आता है वो Ape 5 में का pixel का और इसमें यूज किया गया है Samsung का sensor इसके aperture है Ape 2.0 और यहाँ पे यूज किया गया है 1.12 micron का pixel तो पीछे का camera है वो daylight में बहुत अच्छा आपको clarity देता है इतना ही नहीं आपको portrait mode भी बहुत अच्छा से मिलता है भाई इस phone में आपको EIS भी मिलता है के लिए आपको इस phone में 4K video recording का option नहीं मिलेगा पर in future का camera जो selfie lovers के लिए बहुत अच्छा है और यह portrait mode के साथ भी आता है जो front camera है वहाँ पे आपको aperture मिल जाएगा Ape 2.0 का और इसमें उसके आगया है 1 micron pixel size इस phone में आपको AI-based selfie mode भी मिल जाएगा बात करते हैं अब MI6X या MI-A2 के बारे में MI-A2 में camera दिया गया है जो primary camera वो है 12 megapixel का और यह camera आता है Sony का IMX 486 sensor के साथ इसका aperture है F1.75 इस camera में यूज के आगया है 1.25 micron का pixel बाई low light में camera बहुत ही जबचदस थोने वाला है क्यूंकि इसका aperture बहुत ही कम है जो secondary camera है वो आ रहा है टेली फोटो लेंस के साथ इस लेंस पर यूज के आगया है Sony का IMX 376 का sensor के aperture भी है F1.75 इस पर यूज के आगया है 1 micron का pixel यह तो low light में बहुत ही जबदस्त camera होने वाला है यह MI-A2 में आपको 4K video recording का option भी देखने को मिल जाएगा यह phone आ रहा है dual tone dual LED के साथ इसमें आपको EIS का support भी मिल जाएगा और सामनी के तरफ आपको portrait mode मिल जाएगा MI-A2 में सामनी के तरफ भी आपको 20 megapixel का camera दिया गया है जिसमें उसके आगया है Sony IMX 376 का sensor इस camera AI based scene recognition के साथ आ रहा है यानि आपको punchy colors देखने को मिल जाएगा इस phone में आपको इस camera में आपको AI based कुछ technology मिल जाएगा AI based background portrait mode यह तो जाहिर सी बात है MI-A2 compared to Redmi Note 5 Pro बहुत ही अच्छा है camera के ममले में बात करते हैं अब battery की बाई Redmi Note 5 Pro में आपको 4000 image का battery मिल गया था इसमें आपको Qualcomm quick charge 2.0 का support भी मिल गया था बाई 4000 image battery बहुत अच्छे से perform करता है विलिप कीजिए गे मिला क्योंके मैं यह phone उज़ कर रहा हूँ और यह phone आपको दो दिन का battery backup कम से कम दे देगा MI-A2 में आपको 3010 image का battery दिया गया है हाँ मैं जानता हूँ आप लोग upset हो रहे हो मैं भी upset हुआ हूँ अगर sound बालोंने 3500 image battery दिया होता तो यह और भी अच्छा होता हाला के आपको इस phone में यानि MI-A2 में quick charge का option भी मिलता है क्वालकम stabdragon की quick charge 3.0 का support भी मिलता है और यह phone 30 minutes पर 50% तक charge भी कर देता है और box में आपको 18 watt का एक charger में मिलता है बात करते हैं OS की दोनों ही OS different है दोनों phone का जो Redmi Note 5 Pro आता है वो Nougat के साथ आ रहा है और इसमें आपको MIUI 9 का support मिल जाएगा वहीं दूसरी तरफ जो MI-A2 है उसमें आपको Android 1 का platform दिखने को मिल जाएगा यानि आपको stock Android का एक एहसास मिल जाएगा बहुत सारी users ऐसा होता है जो stock Android को पसंद करते हैं जैसे मैं मैं stock Android को पसंद करता हूँ क्योंके भाई इसमें आपको update बहुत जल्द मिलता है और 2 years के लिए आपको update मिलता है अपका MI-A2 Oreo का 8.1 के साथ आ रहा है और इसमें आपको 2 साल के लिए update मिल जाएगा जैसे के Android P और Q तो ये बहुत ही अच्छा है और ये phone बहुत ही fluid भी होने वाला है क्योंके lagging आपको दिखने को नहीं मिलेगा हलाके ये भी lagging नहीं करता है पर MI-UI जो होता है वो बहुत ही heavy होता है Redmi Note 5 Pro में आपको 3.5 mm का jack मिलता है और USB port मिलता है normal और पीछे में और नीचे में आपको एक single speaker मिलता है sound quality बड़ी आए बई, MI-A2 में आपको मिलता है dual speaker जो bottom में मिल जाएगा बहुत ही अच्छा है क्योंकि MI-E का जो A1 था उसका भी sound quality तग रहा था चाहे वो headphone से हो चाहे वो speaker से हो sad news ये है कि Xiaomi का जो MI-6X है या MI-A2 है इसमें आपको 3.5 mm का jack नहीं मिलेगा आपको strip USB Type-C से ही काम चाहना होगा चाहे वो आपका data transfer हो, charging हो या गाना सुनना हो तो भाई ये बहुत ही sound वालो 9 सप ही क्या है हमारा साथ दोनों ही phone में सरी sensors मिलता है accelerator sensor, proximity sensor, ambient line sensor, gravity sensor, gyroscope, hall sensor, compass सारी sensors अपको मिलता है दोनों ही phone में आपको पीछे में fingerprint sensor मिल जाएगा देखने को दोनों ही phone में face detection unlock भी आप कर सकोगे conclusion, कौन सब phone आपको लेना चाहिए MI A2 में दो जगा में बहुत ही अच्छा है एक तो camera और दूसरा प्रोसेसर पर battery बहुत ही कम दिया गया है 3010 image का और इस पे आपको bezels MI A1 की तरह बहुत ही बरा मिल जाएगा Redmi Note 5 Pro में बहुत ही छोटा है और आपको इस phone में 3.5 mm jack नहीं दिया गया है यह आपको माइने लगते हैं तो आप Redmi Note 5 Pro के साथ जा सकते हो जो इसका price है 4GB और 64GB का वो है 14,000 और जो 4GB और 64GB का MI A2 का price होने वाला है वो करिब करिब 17,000 तो क्या आपको मिल रहा है extra आप एक high end users हों आपको Qualcomm 660 चाहिए आपके लिए MI A2 वेट कर रहा है आपको अगर एक जबरदस कैमरा चाहिए आपके लिए MI A2 वेट कर रहा है आपको अगर एक stock Android UI चाहिए आपको अगर दो सल के लिए update चाहिए आपके लिए MI A2 वेट कर रहा है पर अगर आपको budget उतना नहीं है पर आपको अच्छा camera चाहिए dual camera आपको MIUI आपको customization चाहिए आप customize करने में बहुत विश्वास रखते हों तो भाई आपके लिए Redmi Note 5 Pro वेट कर रहा है भाई आपको अगर अच्छा processor चाहिए उतना powerful तो नहीं आप एक medium user हों तो आपके लिए 636 अच्छा है क्योंकर 636 भी latest processor है तो Redmi Note 5 Pro आपके लिए है अगर आपको एक अच्छा battery चाहिए तो आपके लिए Redmi Note 5 Pro वेट कर रहा है तो भाई आपको अगर business जादा नहीं चाहिए तो आपके लिए Redmi Note 5 Pro वेट कर रहा है अगर आपको 3.5mm jack सक्त जरूरी है भाई आपके लिए Redmi Note 5 Pro वेट कर रहा है भाई जो MI A2 वो एक दो मैने में आने वाला है इंडिया में मैं वो खड़ी दूँगा और side by side आपको Redmi Note 5 Pro के साथ MI A2 का compare भी करूँगा और आपको review भी दिनुगा, unboxing का review दूँगा, full review दूँगा, tips and tricks बताओंगा, gaming review दूँगा और camera review भी दूँगा भ notification bell को दावना मद गूलिएगा क्योंकि इस तरह का वीडियो का update इन future आपको मिलता रहेगा, भाही मेरे comment जरूर कीजिएगा, आपको क्या लगता है, क्या आप Redmi Note 5 Pro के साथ जाना चाहोगे, या MI A2 के लिए वेट करोगे, जो comparison मेने क्या है, वो क्या सही है, चलूँ भालोराग बें, दोनो बालो